किसे आप सब उमीद करती हूं कि आप सब लोग हरियत से होंगे आज हम बोथ ही सिंपल बोथ ही एजी और बोथ जल्दी बनाने वाली रेस्पिया के साथ शेantically शेयर कर दें यूनन की जो बहुत ही सिंपल है और बहुत ही बन जाते हैं उसके लिए आपको ओवन की भी जरूरत नहीं है तवे की भी जरूरत नहीं है हम एजी वे फ्राइपान में बनाएंगे आज जो बोथ ही जैटपट बनेंगे और आपको मेरी रेस्पी इन्शालला जरूर पसंद आएगी आए स्टार्ट करते हैं यह मैंने प्लेन फ्लॉर लिया है आदा किलो एक टी स्पून सॉल्ट जाएगा इसमें दो टेबल स्पून ड्राइए इस्ट तीन टेबल स्पून ओलिव ओईल 100 ml इसमें पनी जाएगा वॉम 100 ml मिल्क जाएगा वॉम एक साथ ही मैंने सारी चीज़े डाल ली है अभी इसका डो बनाते हैं आप इसको आथ के साथ भी बना सकते हैं ये मिशीन में थोड़ा अक्षा मिक्स अजाता है लेकिन आपको आख के साथ भी इसको अच्छी तरह से गून सकते हैं ये देखिए अभी इसको में थोड़ा अब इसके उपर अच्छी तरह से क्लिम फिल्म लगा के इसकी एटाइट करके या किसी भी आप एटाइट बॉक्स में डाल दें मैंने अच्छी तरह से उसका एटाइट कर दिया क्लिम फिल्म के साथ अभी मैं इसको तकरीब बन एक गंटे के लिए एक से तेड़ गंटे के लिए इसको किसी वाम जगा पर रखोंगी आप माइक्रोवेर में राख लें लेकिन वाम प्लेस पर रखना है फिर इन्शाला इसके नान बनाएंगे यह देखें मुझे तकरीब एक गंटे से डेड़ गंटा हो गया इसको रखे होए देखें वह वॉल्यूम डबल हो गया इसके ताथा अलहम्दोलिलिदा बहुत नाइस राइस हुआ है अभी हम इसको इसके इंदर इपड़ा साथ के साथ दबा लेंगे और इसके नाइस साइज के पेड़े बनाएंगे एक जैसे ही रखते जाएंगे यह देखें मैं इपने सारे पेड़े बनाकर इस तरह राख लिए मेरे तकरीब बन तस नाम बने है इसके आदा किलो के अभी इसको हलकी हाथों से रॉल कर लेंगे पान के लिचे मैंने पहले इससे आग लगा दियां तो थोड़ा सा वोम भूँए तो इसके अले डालते हैं तो एंप्षाण पान में थोड़ा सा तेल नीचे लगा देंगे एंगे अलका सा ज्यादा नहीं करना बस एंधां एंधादा नए आख तूटाट नीचे लिए अब यह में इसके अंदर नाम को डालेंगी आँच जो है वह आपने बिल्कुल स्लो रखनी है स्लो मेडियम अभी यह देखिया इस्ता इस्ता उसके उपर बबल आने शुरू हो गए है बसे देखिया बबल आने शुरू हो गए है बस थोड़ा सा उस तरफ से होए है फिर हम इसको टैन करते हैं हम इसको टैन करेंगी यह देखिया माशाला देखा कितना नान हुट से फूलना शुरू हो गया है इसे बहुत सॉफ्ट बहुत प्यारे नान बनते हैं बहुता कितना है क्वब लूब भूआ लूब भूचान से लौब लूब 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 लूबना कि अजब लूबाव भूब लूब की। अभी हम इसको अटार लेंगे, इसके हाँ पर हलका हलका तेल लगा लेंगे, तेल से ही है कि और ज़्यादा सॉफ्ट हो जाता है, थोड़ा सा उपर औरियंडर डाल देंगे, इस तरह जब दूसरे भी उपर अपने शुरू करेंगे, तो उसकी बड़ी प्यारी स्मेल आएगी, अभी हम ना, दूसरा भी अंदर डालेंगे, हलका सा दबारा ओल करेंगे, जाते हुआ हैं, जाते ही जबर्दस नाम प्यार हैं, बहुत ही सिंपल रेस्पी हैं, बहुत ही ज़्दी बनती हैं, और देखें कितने सॉफ्ट हैं, देखें, ये रिखें अंदर से भी, किसने नाइस, सॉफ्ट स्पंजीना बने आप भी बनाएं सब को खलाएं मेरी रेस्पी जरूर ट्राइ कीजिएगा इन्शाला आपको जरूर संदाएगी अपनी दौाओं में याद रखें जो मेरी नए वीडियो देखने वाले हैं वो मेरी चैनल को सब्क्राइब करें लाइक करें कॉमेट करें इन्शाला नेक्स रेस्पी में फिर मिलेंगे तब तक के लिए अपनी दौाओं में याद रखेंगा अल्ला हाफिज हुआ है